lingaraj mandir, जहां भगवान शिव और विष्णु दोनों की एक साथ होती है पूजा। lingaraj mandir का इतिहास। lingaraj mandir उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है। ये धर्म धर्म के सबसे प्रमुख और प्राचीनतम धार्मिक स्थलों में से एक है। इस मंदिर से लाखों भक्तों की आस्था जुड़ी हुई है। इस मंदिर से तमाम मान्यताएं और पौराणिक कथाएं जुड़ी हुई हैं। lingaraj mandir की घटना और महत्व की वजह से हर साल लाखों श्रद्धालु यहां भगवान शंकर और विष्णु के हरिहर स्वरूप के दर्शन कर उत्साहित होते हैं। यह मंदिर न सिर्फ अपने धार्मिक महत्व की वजह से बल्कि अपने अद्भुत रूप की वजह से भी काफ़ी चर्चित है। यह उड़ीसा राज्य के मुख्य आकर्षणों में से एक है। भगवान शिव के हरिहर स्वरूप को समर्पित lingaraj mandir को सोमवंशी साम्राज्य के राजा जाजति केशति अधारा बनवाया गया था। इस मंदिर की सबसे बड़ी हस्ती यह है कि इस मंदिर में सिर्फ हिंदू धर्म के लोग ही दर्शन कर सकते हैं, अन्य धर्म के लोगों को इस मंदिर में आने की अनुमति नहीं है। वहीं यहाँ शिवरात्रि के दिन विशेष उत्सव होता है, जिसके लाखों श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ता है। आइए जानते हैं भुवनेश्वर के इस प्राचीन lingaraj mandir का निर्माण, इतिहास, वास्तुकला और इससे जुड़ी पौराणिक रचना और उत्सवों के बारे में। भुवनेश्वर का सबसे बड़ा मंदिर lingaraj mandir. lingaraj mandir का निर्माण और इसके इतिहास। भारत के सबसे प्राचीनतम मंदिरों में से एक इस lingaraj mandir के वर्तमान स्वरूप को करीब 11 शताब्दी 1090 से 1104 ईस्वी के बीच में बनवाया गया था। हालांकि कुछ इतिहासकारों और विद्वानों के माने तो यह मंदिर छठी शताब्दी के बाद से ही अस्तित्व में आ गया था, क्योंकि सातवीं शताब्दी के संस्कृत लेखों में इस मंदिर का उल्लेख किया गया है। उसी समय महान इतिहासकार फर्ग्यूसन का मानना था कि इस मंदिर का निर्माण कार्य ललाट इंदु केशरी ने 615 से छह सौ सत्तावन ईस्वी के बीच संबंध था। इसके बाद जगमोहन प्रार्थना चैम्बर एवं मुख्य मंदिर और मंदिर के टॉवर का निर्माण ग्यारहवीं सदी में किया गया था, जबकि lingaraj mandir के भोग मंडप का निर्माण बारहवीं सदी में किया गया है। इतिहासकारों के अनुसार सोमवंशी साम्राज्य के शासक जाजति प्रथम ने जब अपनी राजधानी राजस्थान के जयपुर से उड़ीसा प्रांत के भुवनेश्वर में स्थानांतरित की गई थी, तब उन्होंने करीब ग्यारह सदी में इस मंदिर का निर्माण किया था। ये भारत का ऐसा इकलौता मंदिर है जहां भगवान शंकर और भगवान विष्णु दोनों के ही रुपये इस मंदिर में बसते हैं। lingaraj mandir से जुड़ी लोकप्रिय पौराणिक कथा। पूरे देश में अपने धार्मिक महत्व और सूक्ष्म कारीगरी के लिए विख्यात lingaraj mandir से कई मान्यताएं एवं पौराणिक कथाएं जुड़ी हुई हैं। एक प्रसिद्ध पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव की अर्धांगिनी देवी माता पार्वती ने लिट्टी और वसा नाम के दो महापापी राक्षसों का वध भुवनेश्वर के इसी स्थान पर किया था।
और इस युद्ध के बाद जब देवी पार्वती को प्याले लगे, तब भगवान शिव यहाँ अवतरित हुए और सभी नदियों के योगदान से बिंदु सर झील का निर्माण किया, जिसे बिंदुसागर सरोवर के नाम से जाना जाता है। इस सरोवर के पास ही lingaraj का यह अद्भुत अन्य अजीबोगरीब मंदिर स्थित है। lingaraj mandir की अद्भुत संरचना एवं सयान वास्तुकला। भारत के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से एक lingaraj mandir अपनी प्राचीन वास्तुकला और अद्भुत रूप के लिए भी जाना जाता है। भगवान शंकर को समर्पित यह मंदिर सभ्यता शैली और उड़ीसा शैली का उत्कृष्ट उदाहरण है। अपनी अनुपम स्थापत्य कला के लिए प्रसिद्ध lingaraj mandir को गहरे शेड बलुआ पत्थरों का उपयोग कर बनाया गया है। लगभग दो लाख पचास हजार स्क्वायर फुट के विशाल क्षेत्र में यह अद्भुत मंदिर का मुख्य द्वार पूर्व की ओर बना है, जबकि अन्य छोटे उत्तर और दक्षिण दिशा की ओर मौजूद हैं। भव्य बिंदु सागर झील के पास बना यह मंदिर किले की दीवारों से घिरा हुआ है। इसकी खाता बचत प्रबंधन से और इस पर अति सुंदर बनाया गया है। भारत के शानदार मंदिरों से एक lingaraj के मंदिर की ऊंचाई 55 मीटर है। मुख्य मंदिर के विमान से गौरी, गणेश और कार्तिकेय के तीन छोटे मंदिर भी जुड़े हुए हैं। इसके अलावा इस मंदिर में हिंदू देवी देवताओं के करीब करीब सौ छोटे छोटे मंडप लगाए गए हैं। मंदिर के चार प्रमुख भाग हैं गर्भगृह, यज्ञशालम, भोग मंडप और नाट्यशाला शामिल हैं। lingaraj mandir में शिवरात्रि का विशेष उत्सव। भारत के इस प्रसिद्ध मंदिर में हिंदुओं के कई पवित्र त्योहारों को धूमधाम से मनाया जाता है। त्योहारों के दौरान भक्तों की जमकर भीड़ उड़ती है। इस मंदिर से पैदल रथ यात्रा, चंदन यात्रा और महाशिवरात्रि का पर्व बेहद हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। इस पोस्टर पर lingaraj mandir की रौनक देखते ही बनती है। इस मंदिर में भगवान हरिहर को समर्पित फाल्गुन महीने में महाशिवरात्रि का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन इस मंदिर में प्रतिष्ठित शिव प्रतिमाएं विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। महाशिवरात्रि के दिन lingaraj को धतूरा, बेलपत्र, भांग भी चढ़ाया जाता है। इस दिन भक्तजन पूरे दिन उपवास करते हैं और भगवान शंकर का रुद्राभिषेक करते हैं। इस दिन सभी भक्त भगवान शिव की साधना में डूबते हुए आते हैं। शिवरात्रि का मुख्य उत्सव रात के दौरान होता है, जब भक्तजन lingaraj mandir के शिखर पर महादीप को प्रज्वलित करने के बाद अपना वॉकअप करते हैं। महाशिवरात्रि के अलावा भगवान शंकर के इस प्रसिद्ध मंदिर में चंदन समारोह और चंदन यात्रा का उत्सव भी धूमधाम से मनाया जाता है। चंदन समारोह इस मंदिर में करीब 22 दिनों तक चलने वाला महापर्व है।
इस पावन अवसरों पर मंदिर के वैश्विक सेवादारों को भीषण गर्मी से बचाने के लिए चंदन का लेप लगाया जाता है। इसके अलावा चंदन समारोह के दौरान नृत्य आदि भी आयोजित किया जाता है, जिसमें महिलाएं प्रसन्न होकर शिव भक्ति के साथ पारंपरिक नृत्य करती हैं। अपनी अद्भुत कारीगरी के लिए पूरे भारत में प्रसिद्ध इस lingaraj mandir में अष्टमी के दिन सुबह रथ यात्रा भी यहाँ की प्रसिद्ध है। इस रथ यात्रा के दौरान यहाँ सभी देवी देवताओं को सुंदर रथ में बिठाकर रामेश्वर के देवाला मंदिर में ले जाया जाता है। इन मौकों पर lingaraj mandir का आकर्षण दो गुना बढ़ जाता है। lingaraj mandir में जाने के कुछ नियम। भगवान विष्णु और भगवान शिव को समर्पित lingaraj mandir में जिस तरह गैर हिंदुओं को प्रवेश की अनुमति नहीं है, इसी तरह यहाँ कई अन्य जानकारियां का पालन किया जाता है, जिसके बारे में हम आपको नीचे बता रहे हैं। lingaraj mandir में गैर हिंदुओं का प्रवेश वर्जित है। पूरे देश में अपना महत्व के लिए मंदिर में कैमरा, मोबाइल और उपचय की बनी बेल्ट, बैग सहित कई वस्तुओं को ले जाने पर सख्त मनाही है। इस मंदिर पर किसी भी तरह की फोटोग्राफी पूरी तरह से प्रतिबंधित है। इस मंदिर में जाने वाले हिंदू भक्तों को मंदिर की सेवा करने वाले सेवादारों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि यह भक्तजनों से ज़्यादा पैसा रखने की फिराक में रहते हैं। lingaraj mandir के दर्शन और सरोवर में स्नान करने का महत्व। lingaraj mandir में जो भी भक्त भगवान शिव का रुद्राभिषेक करना चाहते हैं, इसके लिए वे यहाँ आकर पूजा करने के लिए टिकट खरीदते हैं। इस मंदिर में प्रतिष्ठित lingaraj के दर्शन के साथ यहाँ स्थित सरोवर में स्नान करने को लेकर भी काफ़ी मान्यताएं जुड़ी हुई हैं। ऐसी मान्यता है कि इस सरोवर में स्नान करने से भक्तों की सभी शारीरिक और मानसिक बीमारियां दूर हो जाती हैं। lingaraj mandir में दर्शन के लिए कैसे पहुँचे? lingaraj mandir में दर्शन के लिए देश के कोने-कोने से लोग आते हैं। यहाँ वायु, रेल और सड़क संबंधी संपर्क आसानी से सूचित किया जा सकता है। आपको बता दें कि lingaraj mandir के पास सबसे नज़दीक का हवाई अड्डा भुवनेश्वर एयरपोर्ट है, जिसकी मंदिर से दूरी करीब चार किलोमीटर है। भुवनेश्वर भारत के सभी राज्यों और प्रमुख शहरों से ट्रेन और बस सुविधा से भी अच्छी तरह से आर पार हो गया है। यहाँ के सभी प्रमुख शहरों से अच्छी बसें चलती हैं।